Hey everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक न्यू वीडियो लेके। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मीशो की कुछ साड़ियाँ, जिनमें एक आध कुर्ता भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो मुझे मीशो पे कुछ प्रोडक्ट्स अच्छे लगे तो मुझे लगा आपके साथ शेयर कर दूँ। एक आध साड़ी इसमें कोमल सोनी मैम से रिलेटेड भी है, जिन्होंने इसको वेयर किया था। तो जैसा भी रहेगा, जो भी रहेगा, आगे वीडियो में मैं क्लियर करती जाऊंगी। तो चलिए बिना कोई देर के मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो दिखाती हूँ सबसे पहला प्रोडक्ट्स। आपने इसको मुझे वेयर करते हुए देखा होगा एक आध दो वीडियो में, इसके साथ मैंने वीडियो भी शेयर किया था। तो ये काफ़ी अच्छा कुर्ता लगा मुझे मीशो पे। जब मैं एक दिन ऐसे ही कुर्तीज़ के सेक्शन में चली गई तब मुझे ये कुर्ती अच्छी लगी, सिंपल सी लगी। डेली वेयर में भी आप इसको वेयर कर सकते हैं। इसका ओरिजिनल पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, आप देख लीजिएगा। जैसी दिखाई थी वैसी आई है, लेकिन जब मैंने इसको देखा तो इसका जो कलर था ना वो थोड़ा सा मुझे डल लगा। ये जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की आपको मिल जाती है। इसका जो मटेरियल है वो क्रैप मटेरियल है। साइज जो मैंने इसमें परचेस किया है वो है स्मॉल साइज़, आप देख सकते हैं। इसमें आपको स्मॉल से लेके एक्सएल, डबल एक्सएल तक आपको साइज़ मिल जाएगा, आप अपने हिसाब से देख लीजिए। गले की बात करें तो गला जो है आगे से आपको हल्का सा राउंड नेक मिलेगा और बैक साइड से boat neck plus round neck मिलेगा। हैंड की अगर बात करें तो हैंड जो आपको थ्री फोर हैंड मिलते हैं। थ्री फोर यहाँ तक नहीं आता, यहाँ तक आपको आ जाएगा। बहुत अच्छा वाला मटेरियल है, कलर कॉम्बिनेशन भी ठीक है, लेकिन थोड़ा सा डल कलर है, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप ले सकते हैं। पूरी जो कुर्ती है प्रिंटेड आपको मिल जाएगी। कमर के पास आपको देखिए यहाँ से ना आपको ये चुन्नट चुन्नट से बना हुआ इसका घेर मिल जाएगा। इसका घेर काफ़ी अच्छा आता है, मतलब ज़्यादा भी नहीं है और कम भी नहीं है। और ये पूरा राउंड वाली कुर्ती है, आगे से आपको पीछे से आपको कहीं से भी कट नहीं मिलेगा या फिर साइड से भी आपको इसमें कट नहीं मिलता। बैक साइड से ना आपको ये नोट मिल जाएगा, जैसे कि आप इसको इस तरह से टाई कर सकते हैं। ये ऑप्शन मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। मैंने इस तरह के जो कुर्ते हैं ना बहुत ज़्यादा पहने हैं नॉट वाले, क्योंकि ना उस समय इसी तरह का मतलब एक ट्रेंड ही चालू था, मतलब जैसे कि नॉट के कुर्ते ड्रेसेस पहने जाते थे, जिससे कि शेप जो है काफ़ी अच्छे से आता था। इसलिए बहुत से लोग जो थे ना पहले जब भी कुछ कुर्ता ड्रेस सिलवाते थे तो नॉट ज़रूर अटैच करते थे। तो इसको देखने के बाद मुझे पहले के दिन याद आ गया। बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, थ्री फिफ्टी के अराउंड मैंने इसको परचेज़ कर लिया है। तो अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। अदर सेलर के पास भी आपको ये मिल जाएगा मीशो पे। इसका जो कोड है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अदर सेलर के पास आपको ऐसे मिल जाएगा, क्योंकि देखिए सबके प्राइस अलग अलग होते हैं। किसी के पास ये साढ़े तीन सौ में है, किसी के पास आपको ये तीन सौ में मिलेगा, किसी के पास साढ़े चार सौ में भी मिलेगा। तो आप अपने हिसाब से वहाँ पे रेटिंग भी आपको मिल जाएगा। जिन्होंने जिन्होंने परचेज़ किया है तो काफ़ी अच्छे फ़ोटो के साथ प्लस रेटिंग के साथ वहाँ पे दिया रहता है। तो जहाँ पे आपको अच्छी क्वालिटी दिखाई देती है आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो ये रहा कुर्ता, मैं आपको एक बार प्रॉपर दिखा देती हूँ। हाइट जो है ना इसकी नी लेंथ से नीचे तक आराम से आ जाती है, मतलब घुटनों से नीचे आपको ये आ जाता है। तो ये देखिए ये इसका लास्ट वाला पोर्शन है। आगे पीछे सेम कुर्ती है, कोई भी चेंजेस नहीं है। ये कुर्ती मुझे काफ़ी अच्छी लगी, क्रैप मटेरियल में है, डेफिनेटली आप भी बाय कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ सेकंड प्रोडक्ट्स। सेकंड जो प्रोडक्ट्स है वो एक्चुअली ऐसा है कि मैंने ना इसको एक वीडियो में देखा था ये वाली साड़ी को, तो मुझे ये साड़ी काफ़ी अच्छी लगी। इसमें कलर ऑप्शन बहुत सारे थे, तो मैंने क्या किया, ये साड़ी को ना मीशो पे सर्च किया, मीशो पे ये साड़ी मुझे मिल गई और ये साड़ी Flipkart पे भी अवेलेबल थी, लेकिन Flipkart में इसका जो प्राइस था वो ज़्यादा था। तो Flipkart का जो प्राइस है मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ और मीशो पे आपको ये प्राइस में मिल रही थी। दोनों का आप प्राइस देख सकते हैं, डिफरेंस है प्राइस में। Flipkart में आपको ज़्यादा प्राइस में मिल रही है और मीशो में आपको थोड़ा कम प्राइस में मिल रही है। तो मुझे लगा कि क्यों ना मैं दोनों को भी मंगा के देखूँ, देखती हूँ दोनों में क्या डिफरेंस है, क्वालिटी डिफरेंस है, प्राइस क्यों उतना डिफरेंस है। तो मुझे लगा कि एक बार चेक करना चाहिए। तो मैंने क्या किया, Flipkart से भी मंगाया और मीशो से भी मंगाया, तो दोनों साड़ी मेरे पास आज रिसीव हो चुकी हैं। तो ये रही Flipkart की और ये रही मीशो की। तो इस तरह से कर देते हैं। तो ये Flipkart और ये मीशो। अब मैंने मीशो का जो साड़ी था वो ओपन कर लिया। अब बात करते हैं सबसे पहले मीशो की। तो ये वाले ब्रांड की ये साड़ी है जो मैंने मीशो से ली है और सेम Flipkart पे भी मुझे यही वाले ब्रांड से ही साड़ी आई है। मैं आपको साड़ी दिखा देती हूँ। साड़ी जो है आपको देखिए तीनों तरफ से आपको साड़ी में ये वाला बॉर्डर मिल जाएगा। साड़ी का कलर कॉम्बिनेशन मुझे बहुत प्यारा लगा। इसमें आपको पाँच से छः कलर मिलेंगे, ब्लैक और ग्रे कलर भी है और ये वाला भी है, बहुत सारे कलर हैं, आप अपने हिसाब से चेक कर लीजिएगा। लेकिन मुझे ना येलो ब्राइट कलर बहुत पसंद आया तो मैंने ये ले लिया। इसमें आपको गोटा पट्टी का ये वाला बॉर्डर मिल जाएगा। बॉर्डर मीन्स पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, लेकिन ये गोटा पट्टी का वर्क है, इस तरह से इसमें लुक आता है। तो काफ़ी अच्छे से इसमें फिनिशिंग भी है, काम भी है। ये देखिए यहाँ पे ये वाला लेस मिल जाएगा, प्लस इसमें आपको ये जो देख रहे हैं ना ये पोर्शन, इसमें थ्रेड से काम किया गया है, पूरा थ्रेड से वर्क है। साड़ी जो है आपको दो कलर में मिलती है, मतलब Yellow Colour है, बीच में आपको ना ब्लैक कलर का इस तरह से पोर्शन मिल जाएगा। ये कॉम्बिनेशन पल्लू जो है आपको सेम मिलेगा इसी तरह से, और पूरी साड़ी सेम है, साड़ी में कोई भी चेंजेस नहीं है, जैसे पल्लू में है सेम साड़ी वैसी आपको पूरी मिलती है। ये देखिए नीचे का बॉर्डर आपको इसी तरह से मिलेगा और साड़ी का जो मटेरियल ना बहुत ही अच्छा शिफॉन का मटेरियल आपको इसमें दिया गया है। तो चलिए मैं आपको ऊपर वाला जो बॉर्डर है वो आपको कहाँ तक मिलेगा वो दिखा देती हूँ। तो ये जो बॉर्डर है ना आपको देखिए एक और ये दो हाथ के बराबर से, मतलब दो हाथ से भी ज़्यादा का आपको इसमें बॉर्डर प्रोवाइड किया गया है। साड़ी का जो मटेरियल है वो शिफॉन का है, काफ़ी अच्छा, बहुत ही सॉफ्ट वाला आपको शिफॉन का मटेरियल इसमें मिल जाएगा। लेकिन इसमें एक ही दिक्कत होने वाली है, जब आपको इसको वॉश करना होगा ना तो आपको इसको घर में नहीं धोना है, आपको इसको बाहर देना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट वाला शिफॉन का मटेरियल है। हो सकता है ये जो ब्लैक कलर है ये वॉश करने के बाद अदर साइड में भी लग जाए, तो आप इस बात को ध्यान में रखते हुए एक बार इसको बाहर दे दीजिए वॉश करने के लिए, उसके बाद आप एक बार ट्राई कर सकते हैं।
मुझे तो लगता है जब भी मैं इसको वेयर करूँगी तो वॉश करने के लिए मैं इसको बाहर दूँगी, क्योंकि ये साड़ी मुझे बहुत पसंद आई और काफ़ी अच्छी और कम प्राइस में है। इतने में तो लोकल मार्केट में भी इतनी अच्छी साड़ी नहीं मिलती, तो मेरे हिसाब से मैं इसको जब भी पहनूंगी, अगर वॉश करना होगा तो बाहर ही दूंगी। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, सबकी अलग अलग चॉइस होती है। नीचे की जो बॉर्डर है सेम आपको मिलेगी और बीच बीच में आपको ये फ्लावर्स मिल जाएंगे। ये देखिए नीचे की तरफ से आप देख पा रहे हैं कि नहीं, बहुत सुंदर है, बहुत ही लाइट वेट है, ट्रांसपेरेंट है, मूड ओढ़ना पड़ता है तो भी आप इसको कैरी कर सकते हैं। बहुत ही पतली है, गर्मी के हिसाब से ये साड़ी बहुत औसम है। मुझे ये साड़ी बहुत ही प्यारी लगी। और ये है नीचे का पोर्शन, नीचे का जो पोर्शन का बॉर्डर है आपको देखिए यहाँ तक मिलेगा। उसके बाद ये प्लेन टक करने वाला पोर्शन है यहाँ तक। और ये रहा इसका ब्लाउज़ पीस। ब्लाउज़ पीस भी जो है आपको शिफॉन का मिल जाएगा, पूरा प्लेन है। और हाथ के लिए यहाँ पे ये वाला बॉर्डर प्रोवाइड किया गया है, तो आप चाहें तो हाथ पे बैक पे लगवा सकते हैं। ब्लाउज़ को आप सिलवा सकते हैं, लेकिन ब्लाउज़ का जो मटेरियल है, मतलब जैसे साड़ी का जैसे मटेरियल सेम वैसे ही मटेरियल है, तो शायद मुझे टेलर लगता है कि नहीं देंगे, क्योंकि वो बोलेंगे इससे अच्छा आप अदर कपड़ा लेके सिलवा लो। आप अपने हिसाब से देख लीजिए, अपने यहाँ आपके टेलर दे देते हैं सिल के, तो आप डेफिनेटली सिलवा सकते हैं। तो साड़ी बहुत ही औसम है, बहुत सुंदर है, बहुत लाइट वेट है। कलर ऑप्शन भी आपको बहुत सारे मिलते हैं, आप चाहे तो मीशो से ले सकते हैं, नहीं तो फिर Flipkart से भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये रही मीशो की साड़ी। अब मैं आपको दिखाती हूँ Flipkart की। तो Flipkart की जो साड़ी है देखिए इस तरह से, और ये है मीशो की। तो मैं इसको ओपन करके आपको नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि देखिए जैसा पैक पीस आया तो मैं उसी को रिटर्न करने वाली हूँ, क्योंकि मैं मीशो की रखूँगी। ये देखिए ये वाला ब्रांड है, सेम वही वाली ब्रांड की साड़ी है, वही सेलर ने मीशो पे भी दिया है और आपको Flipkart पे भी ये साड़ी मिल जाएगी। तो ये देखिए, तो इसको ओपन करने का कोई फ़ायदा नहीं है, सेम साड़ी है, मैं इसको नहीं रखने वाली, तो मैं इसको रिटर्न करने वाली हूँ। तो मैं इसको ओपन करके आपको नहीं दिखाऊंगी। ये इस तरह से सिल पैक है, ये देख सकते हैं। तो ये रही मेरी सेकेंड साड़ी। और रही इसकी हाइट की बात, तो हाइट जो है ना आपको अच्छी खासी इसमें मिल रही है, साढ़े पाँच मीटर की साड़ी है, प्लस आपको इसमें ब्लाउज़ भी सेपरेट है। इसमें जो प्लेट्स मुझे आ गई थी वो सात प्लेट्स मुझे आराम से आ गई थी, तो अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। तो ये रही मेरी सेकेंड साड़ी। अब मैं आपको दिखाती हूँ थर्ड वाली साड़ी। थर्ड जो साड़ी है वो भी बहुत ही प्यारी है। ये साड़ी मुझे काफ़ी अच्छी लगी, इतनी सुंदर ये साड़ी है। इसको कोमल मैम ने भी वेयर किया था, सरिता मैम ने भी वेयर किया था, अभिष्का मैम ने हाल ही में इसको वेयर किया था। उनके कुछ जन्मदिन या कुछ तो था तभी उन्होंने वेयर किया था, मुझे नहीं पता क्या था। तो उन्होंने केक कटिंग के साथ ही ये साड़ी को वेयर करते हुए देखा था मैंने, उन्होंने पहना था जब वो केक कटिंग कर रही थी कुछ ऐसा, तो वो साड़ी यही है। तो इसका जो है इंस्टाग्राम पे मुझे स्क्रीनशॉट भेजा था किसी ने कि प्लीज़ दी ये साड़ी का आप रिव्यू कीजिए। तो ये साड़ी जब मैंने ढूंढी तो मुझे मीशो पे नहीं मिली। फाइनली मैंने इसको फिर से ढूंढा मीशो पे तो मुझे ये मिल गई। इसका ओरिजिनल पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, आप देख लीजिएगा। जैसे दिखाई थी सेम वैसी आई है, बहुत ही सुंदर साड़ी है। इसका जो मटेरियल है वो जॉर्जेट का आपको मिल जाएगा। पल्लू के तीनों तरफ से आपको ये बॉर्डर मिल जाएगा। गोटा पट्टी वर्क वाला जो बॉर्डर आता है ना, सेम उसी तरह का इसका लुक आता है, बहुत ही सुंदर है।
डार्क रेड कलर का वेलवेट का यहाँ पे पोर्शन है, उसी के ऊपर आपको ना ये वाला डिज़ाइन मिल जाएगा जिसमें कि पत्ते पत्ते से बने हैं और ऊपर की तरफ से ये ट्रायंगल वाला बॉर्डर इसमें अटैच किया गया है। देखिए इस तरह से बैक साइड का फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छे से दिया गया है, जिससे कि साड़ी बिल्कुल भी चीप नहीं लगती, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की साड़ी है। तो ये रहा पल्लू का पोर्शन। साड़ी का जो कलर है ना वो डार्क मरून कलर में आप बोल सकते हैं, ये रेड कलर में नहीं है, डार्क मरून कलर है। आप देखिए इस तरह से ही आपको ये साड़ी मिल जाएगी। साड़ी में ना आपको ये बांधनी प्रिंट वाला वर्क मिल रहा है, आप देख सकते हैं इस तरह से काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब बात करते हैं ऊपर का ये जो बॉर्डर है आपको कहाँ तक मिलेगा, तो ये देखिए एक हाथ ये और ये दो हाथ, दो हाथ के बराबर आपको ये बॉर्डर प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद ये पोर्शन में आपको बॉर्डर नहीं मिलेगा ऊपर वाले यहाँ तक। और ये रहा इसका ब्लाउज़ का पीस। ब्लाउज़ पीस जो है साड़ी में ही अटैच है, ये फर्स्ट टक करने वाले पोर्शन की तरफ से आता है, तो आप इसको कटिंग करवा के अपने हिसाब से स्टिच करवा सकते हैं। ब्लाउज जो है ना आपको पूरा प्लेन दिया गया है, बीच का जो पोर्शन है ऊपर नीचे आपको बॉर्डर प्रोवाइड किया गया है। मतलब बॉर्डर मतलब ये वाला जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं ना ये आपको मिल जाएगा और बीच में ब्लाउज जो है आपको पूरा प्लेन मिलेगा और नीचे भी आपको सेम वैसे ही मिलेगा। और इतना आपको बॉर्डर दिया गया है, आप चाहें तो हाथ पे या फिर बैक साइड पे लगवा सकते हैं। साड़ी का जो मटेरियल है वही ब्लाउज़ का आपको मटेरियल मिल जाएगा। ब्लाउज़ का जो मटेरियल है वो 80 सेंटीमीटर का आप बोल सकते हैं, मेरे हिसाब से 80 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा का आपको ये ब्लाउज़ मिल रहा है। तो आप अपने हिसाब से एक्स्ट्रा भी थोड़ा सा कट करवा सकते हैं अगर आपको ज़्यादा ब्लाउज़ लग जाता है, एक मीटर लग जाता है तो। अब बात करते हैं नीचे की बॉर्डर की, तो नीचे का जो बॉर्डर है ना देखिए आपको यहाँ तक मिलेगा। उसके बाद यहाँ से आपको ये बॉर्डर नहीं मिलता है ये वाले पोर्शन का। बहुत ही लाइट वेट साड़ी है, कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत सुंदर है। डेफिनेटली आपको ये साड़ी को बाय करना चाहिए। तो मुझे ये साड़ी भी बहुत पसंद आई, बहुत ही कम प्राइस में मैंने इसको परचेज़ किया है। अगर आपको इनमें से कोई भी साड़ी पसंद आती है तो आज की इस वीडियो में जितने भी मैंने साड़ी आपके साथ शेयर की है सबका कोड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये रही मेरी थर्ड वाली साड़ी। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ लास्ट वाली साड़ी। लास्ट जो साड़ी है वो भी बहुत ही प्यारी है। एक्चुअली ये साड़ी को जो है मैंने मीशो पे देखा था। मीशो में मैंने ये साड़ी को कई बार देखा है। इसका ओरिजिनल पिक मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, आप देख लीजिएगा। ये साड़ी को जो ना हिना मैम ने वेयर किया है, इस तरह का मतलब लुक है, लेकिन ये साड़ी को उन्होंने वेयर नहीं किया। ये वो साड़ी का रेप्लिका है। मैं यहाँ पे फ़ोटो लगा रही हूँ, आप देख लीजिएगा, दोनों भी साड़ी का फ़ोटो आपको दिख रहा होगा। तो ये जो साड़ी है हिना मैम ने वेयर की थी, उनका जो साड़ी है पूरा बहुत ही अलग है, लेकिन उसी का ये रेप्लिका वहाँ पे मेंशन है कि जैसी वो साड़ी है उसी से मिलती जुलती आपको ये साड़ी मिलेगी। तो कम प्राइस में थी तो मुझे लगा कि क्यों ना ट्राई करना चाहिए, तो मैंने ये साड़ी को मंगाया। तो जैसे मीशो पे दिखाई थी सेम वैसी साड़ी आई है, कोई भी चेंजेस नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले पल्लू से। पल्लू जो है आपको देखिए ब्लैक कलर का मिल जाएगा, जैसे दिखाया था सेम वैसे ही है साड़ी। और पल्लू के तीनों तरफ से ना आपको ये गोल्ड कलर का बॉर्डर दिया गया है। ये वाला जो आप बॉर्डर देख रहे हैं ना ये कुछ अलग ही बॉर्डर है, मतलब बहुत ही अच्छा क्वालिटी का ये बॉर्डर आपको मिलता है, जिसमें गोल्ड एंड ब्लैक कलर का ये कलर कॉम्बिनेशन करके ये बॉर्डर तैयार किया गया है।
तीनों तरफ से इसी तरह से आपको ये बॉर्डर मिलेगा। ये देखिए बहुत अच्छा लग रहा है। पूरी साड़ी का जो पल्लू है आपको ब्लैक कलर में मिल जाएगा, बहुत सुंदर लग रहा है। और बैक साइड का साड़ी का जो फिनिशिंग है वो भी बहुत ही सुंदर है, काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग किया गया है जिससे कि साड़ी जो है चीप क्वालिटी की नहीं लगती है। अब बात करते हैं बीच वाले पोर्शन की। तो ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ना, ये प्लेट्स का पोर्शन है। जैसे हम लोग प्लेट्स बनाते हैं तो वहाँ पे ये पोर्शन आता है। यहाँ से साड़ी को जो है अटैच किया गया है। बैक साइड से आप इसमें देख सकते हैं यहाँ पे सिला हुआ है, तो दोनों साड़ी को जॉइंट किया गया है, लेकिन इतना पता नहीं चलता, बहुत अच्छा लुक आता है ये साड़ी को पहनने के बाद। नीचे की तरफ से आपको सेम बॉर्डर मिल जाएगा, जैसे कि ब्लैक कलर में दिया गया है सेम वैसे आपको ये वाले पोर्शन में भी नीचे का बॉर्डर मिल जाएगा। देखिए सेम है। इसका जो मटेरियल है वो जॉर्जेट का है, साड़ी का भी और प्लस बीच वाले पोर्शन का भी आपको जॉर्जेट का ही मटेरियल मिलता है। लेकिन ये बीच वाला जो पोर्शन आप देख रहे हैं ना, ये बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा वाला ये लुक लगता है इसका। तो मुझे ये साड़ी भी बहुत सुंदर लगी। आप पूरा पोर्शन देखिए, कलरफुल साड़ी है प्लस ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ही सुंदर लगता है। देखिए पूरी प्रिंटेड साड़ी मिलेगी। ये प्रिंट जो है वॉश करने के बाद बिल्कुल भी नहीं जाएगा। और ये रहा इसका ब्लाउज पीस। ब्लाउज पीस जो है ना डेढ़ मीटर के करीब आपको दिया गया है। इसका जो मटेरियल है वो बनारसी सिल्क है। देखिए डेढ़ मीटर का आपको इसमें ब्लाउज़ दिया गया है। मैं आपको मोबाइल में दिखा भी नहीं पा रही हूँ प्रॉपर, इतना बड़ा आपको इसका ब्लाउज़ मिलता है। ब्लाउज़ की जो लंबाई है ना वो साड़ी के बराबर मिलती है, तो आपको ये ब्लाउज़ बहुत बड़ा होने वाला है। आप चाहे तो फुल हैंड भी सिलवा सकते हैं। लेकिन मैं ब्लाउज़ के मटेरियल की बात करूँ ना तो मुझे इतना अच्छा ये ब्लाउज़ का मटेरियल नहीं लगा, बहुत ही चीप क्वालिटी का लगता है। भले ही ये साड़ी से मिलता जुलता प्रिंट है, साड़ी में अगर इसी से मिलता जुलता ब्लाउज़ अगर इसमें दे देते ना, मतलब यही मटेरियल का, तो साड़ी का जो लुक है ना वो बहुत औसम आता। तो इसका जो मटेरियल है ना वो हार्ड है, तो मुझे ना ये अच्छा नहीं लगा। मतलब वो चिंदी टाइप में जैसा आता है उसी तरह का है। थोड़ा सा हल्का सा शाइन है ब्लाउज़ में, ज़्यादा शाइन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो मुझे ब्लाउज़ का मटेरियल बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आप एक बार अगर चाहिए तो रिसीव कर लीजिए, आप देख लीजिए, अगर आपको अच्छा लगता है, कंफर्टेबल लगता है इसको वेयर करने में, तो आप डेफिनेटली इसको सिलवा सकते हैं। लेकिन मैं तो ज़्यादा करके इसको ब्लैक ब्लाउज़ के साथ ही वेयर करने वाली हूँ। आप देखिए अपनी चॉइस के हिसाब से देख लीजिएगा। लेकिन ये आपको डेढ़ मीटर के करीब दिया गया है, तो आप आराम से इसको सिलवा सकते हैं। तो ये रही साड़ी, बहुत सुंदर साड़ी है। साड़ी में कोई भी बुराई नहीं है और इतने कम प्राइस में आपको ये साड़ी कहीं पे भी नहीं मिलेगी। ऑफलाइन भी आप ढूंढने जाएंगे तो भी नहीं मिलेगा। साड़ी का पूरा लुक देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो ये साड़ी का भी जो कोड है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको ये साड़ी अच्छी लगती है तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। मैंने सब साड़ियों का कोड दे के रखा है, आप वो कोड को नोट कर लीजिए या फिर मोबाइल में टाइप करके रख लीजिए। फिर आप मीशो पे जाके वहाँ पे सर्च का ऑप्शन आता है, वहाँ पे डाल के सर्च कीजिए, आपके सामने वो प्रोडक्ट जो है खुल जाएगा। आप अपने हिसाब से देख लीजिए, अगर आपको प्रोडक्ट्स अच्छा लगता है, प्राइस अच्छा लगता है तो आप डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। और रही रिव्यू की बात, तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया कि साड़ी की क्वालिटी कैसी है, हाइट कैसी है, आपको लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए। मेरा जो भी डिसीजन था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। अब बात करते हैं साड़ी की हाइट की। साड़ी की जो हाइट है ना वो बहुत ही औसम है। हील के साथ भी आप इसको वेयर कर सकते हैं। रही प्लेट्स की बात, तो प्लेट जो है मुझे आठ प्लेट्स आराम से आ गई थी, तो मुझे ये साड़ी काफ़ी अच्छी लगी। और इसमें भी जो है ना हाइट बहुत ही अच्छी है, इसमें भी मुझे आठ से नौ प्लेट्स आराम से आ गई थी। मुझे इसकी हाइट क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। डेफिनेटली आपको आज की इस वीडियो में जितनी भी मैंने साड़ियाँ दिखाई है ना सब लेने लायक है। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा आपको कौन सी अच्छी लगती है, आप इनमें से कोई भी साड़ी परचेस कर सकते हैं। सभी साड़ियाँ एक से बढ़कर एक है, किसी भी साड़ी में कोई फॉल्ट नहीं है। तो यही था मेरा आज का हॉल वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी थोड़ी सी भी वीडियो हेल्पफुल लगती है या फिर लगता है कि मेरी वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिलती है, तो प्लीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपको कुछ नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। Bye bye friends, take care.